नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल history hub पे। आज हम बात करेंगे मगध साम्राज्य का उदय यानी कि इमरजेंस ऑफ मगध एम्पायर। किस तरह से मगध जो है वो 16 महाजनपदों में से सबसे ज़्यादा शक्तिशाली बनता है और एक उत्तर भारत में बड़े से साम्राज्य की स्थापना होती है। तो सबसे पहले जो हम बात करते हैं मगध की, तो हमको तीन वंश के नाम आते हैं। सबसे पहले आता है हर्यंक वंश, जिसको पितृहंता वंश भी बोला गया है, जिसने 545 से 412 ईसा पूर्व शासन किया है। इसके बाद आता है शिशुनाग वंश, जिसने 412 ईसा पूर्व से लेकर 344 ईसा पूर्व तक शासन किया। और अंत में जब हम बात करते हैं तो मौर्य नंद वंश आता है, जिसने 344 से 324 ईसा पूर्व शासन किया है। और इसी के समय में अलेक्जेंडर का भारत में आक्रमण भी होता है, वो भी हम देखेंगे। और इसके बाद मौर्य वंश की स्थापना होगी चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा। तो ये जो मगध का शासन, जो हम ये तीन राजवंश देख रहे हैं, उनको हम एक एक करके पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हर्यंक वंश की, जिसमें पितृहंता वंश जिसको बोला गया है। और पितृहंता वंश इसको क्यों बोला गया है, क्योंकि इसके जो राजा हैं जितने भी आगे चल के बिंबिसार के बाद अजातशत्रु है या उदयन है, ऐसा माना गया है कि इन्होंने अपने पिता की हत्या करके राज सिंहासन को हासिल किया था। तो ये पहला पितृहंता वंश है। इसमें सबसे पहला राजा है बिंबिसार, जिसने पाँच सौ बयालीस से चार सौ बानवे ईसा पूर्व तक शासन किया, लगभग पचास वर्ष का इसका शासन है। और अजातशत्रु है उसके बाद उसका पुत्र चार सौ बानवे से चार सौ साठ ईसा पूर्व, और फिर उदयन आता है चार सौ साठ से चार सौ चवालीस ईसा पूर्व, और इसके बाद और भी उसके पुत्रों ने शासन किया है, जिसकी हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम देखें अगर बिंबिसार, तो बिंबिसार को ही वास्तविक संस्थापक माना गया है मगध साम्राज्य का। और ये जो बिंबिसार है इसका एक नाम श्रेणिक मिलता है हमको जैन साहित्यों में। तो यहाँ से एक प्रश्न भी बन जाता है, जैन साहित्यों में इसको श्रेणिक बोला गया है। और महावंश के अनुसार बिंबिसार को उसके पिता ने पंद्रह वर्ष की आयु में राज्य दिया था, लेकिन एक डी आर भंडारकर साहब हैं, हिस्टोरियन हैं, उनका ऐसा मानना है कि जो ये बिंबिसार है ये लिच्छवियों के नगर का सेनापति था। तो ये लिच्छवियों का सेनापति ऐसा माना है डी आर भंडारकर साहब ने, लेकिन ऐसा महावंश से हमको पता चलता है कि उसको पंद्रह वर्ष की आयु में उसके पिता ने ही राज्य दिया था। तो ये इस तरह से डी आर भंडारकर साहब की जो बात है वो गलत सिद्ध हो जाती है। और इसने बिंबिसार ने बहुत सारे वैवाहिक संबंध स्थापित किए जो इसकी राजनीति को सुदृढ़ करते हैं। सबसे पहले इसने लिच्छवी गणराज्य के जो राजा चेटक है उसकी पुत्री चेलना से विवाह किया, जिससे मगध की जो उत्तरी सीमा है वो सुरक्षित हो जाती है, क्योंकि जो लिच्छवी थे वो मगध की प्रारंभिक राजधानी जो थी गिरिव्रज, गिरिवज्र, उस पर रात में हमला किया करते थे। और अब क्योंकि इन्होंने ये एक वैवाहिक संबंध स्थापित कर लिया है लिच्छवी गणराज्य के साथ, तो अब यहाँ से इसकी जो उत्तरी सीमा है मगध की वो सुरक्षित हो जाती है। दूसरा सबसे कुशल वैवाहिक संबंध इसने स्थापित किया है कौशल नरेश की बहन कोसला देवी के साथ, और इसको दहेज में काशी मिल जाता है इससे। और इसको जो है कौशल का जो राजा है प्रसेनजीत, उसकी मित्रता मिल जाती है बिंबिसार को। तो इस तरह से बिंबिसार को कौशल की भी मित्रता मिल गई और लिच्छवी की मिल गई। अब क्योंकि कौशल और वत्स जो हैं इनमें आपस में पहले से ही मधुर संबंध थे, मित्रता थी, तो अब मगध को कौशल, वत्स और लिच्छवी गणराज्य इन तीनों की मित्रता मिल जाती है। इसके बाद ये मद्र देश की जो राजकुमारी है क्षेमा, उससे ये विवाह करता है और ये जो क्षेमा इसकी जो पत्नी है, इसी ने कौशल नरेश प्रसेनजीत को बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था। तो ये भी एक प्रश्न बनता है यहाँ से। महावग्ग एक बौद्ध ग्रंथ है जिसके अनुसार बिंबिसार की 500 पत्नियों का उल्लेख मिलता है हमको, 500 रानियों का उल्लेख मिलता है। हो सकता है उसने और भी बहुत सारे देशों या छोटे-छोटे राज्यों, गणराज्यों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किए होंगे। अवंती का शासक है प्रद्योत, उससे भी इसने मित्रता की, क्योंकि हमने देखा था कि किस तरह से जब प्रद्योत को पीलिया हो जाता है तो ये अपना राजवैद्य जीवक जिसका नाम है उसको भेजता है प्रद्योत की चिकित्सा के लिए। तो इस तरह से इसने जितने भी महत्वपूर्ण महाजनपद थे, जितने भी शक्तिशाली महाजनपद थे, उनके साथ या तो इसने वैवाहिक संबंध स्थापित कर लिए हैं या किसी न किसी तरीके से मित्रता हासिल कर ली है और एक सुदृढ़ राज्य की नींव रखी है। गंधार शासक है पुष्कर सारीन, इसने भी बिंबिसार के दरबार में दूत भेजा था। तो इस प्रकार कूटनीति और वैवाहिक संबंधों से ही इसने अपनी आक्रामक नीति का शुरुआत किया है इसने। फिर उसने अंग पर आक्रमण किया और अंग का जो राजा था ब्रह्मदत्त, ये मारा जाता है। तो अंग को ये मिला लेता है अपने साम्राज्य में मगध में, और वहाँ पे अपने बेटे अजातशत्रु को वहाँ का उपराजा यानी कि वाइसराय या गवर्नर आप बोल सकते हैं वो बना देता है। महावग्ग के अनुसार इस बिंबिसार की अधीनता में अस्सी हज़ार ग्राम थे, लगभग अस्सी हज़ार, तो यानी कि काफ़ी बड़ा साम्राज्य यहाँ से बनना शुरू हो गया था। अब क्योंकि मगध की जो प्रारंभिक राजधानी थी वो गिरिव्रज थी, और ये क्योंकि जो गिरिव्रज था ये लिच्छवियों के आक्रमण की वजह से सुरक्षित नहीं था, इसलिए बिंबिसार ने एक नए नगर की स्थापना की जिसका नाम है राजगृह, और इसको अपनी राजधानी बनाया। और ये जो राजगृह है ये पांच पहाड़ियों से घिरा हुआ था, इस तरह से ये काफ़ी सुरक्षित भी था सुरक्षा की दृष्टि से अगर देखें, भौगोलिक दृष्टि से। तो इसने राजगृह को अपनी राजधानी बनाया और बुद्ध घोष ने इस नई राजधानी को बिंबिसारपुरी कहा है। इसकी न्याय व्यवस्था काफ़ी कठोर थी बिंबिसार की, मृत्युदंड का प्रावधान हुआ करता था। छोटे मोटे अगर कोई गलत सलाह दे रहा है तो जो पदाधिकारी थे, जितने भी अच्छे अच्छे पोस्ट पे जो ऑफिसर्स थे, उनका तुरंत जो है ट्रांसफ़र भी किया जाता था और उनको नौकरी से भी निकाल दिया जाता था। तो इस तरह से इसकी जो पूरी न्याय व्यवस्था थी काफ़ी कठोर थी। बिंबिसार ने बुद्ध से प्रथम भेंट ज्ञान प्राप्ति के सात साल पहले की थी और इस समय बिंबिसार चाहता था कि बुद्ध जो थे, महात्मा बुद्ध, इसकी सेनापति बन जाएं, लेकिन महात्मा बुद्ध अस्वीकार कर देते हैं। और दूसरी जो भेंट होती है बिंबिसार की बुद्ध के साथ, वो ज्ञान प्राप्ति के बाद होती है राजगृह में।
कहाँ होती है ये महत्वपूर्ण है। बुद्ध के साथ ज्ञान प्राप्ति के बाद पहली मुलाकात राजगृह में होती है। और विनय पिटक के अनुसार बिंबिसार ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया और संघ को वेलुवन उद्यान, वेलुवन उद्यान जो है ये दान में दिया है। तो कई बार इसके ऊपर चर्चा होती है कि बिंबिसार का धर्म क्या था, बौद्ध धर्म था, जैन धर्म था या ब्राह्मण धर्म का अनुयायी था, किसका अनुयायी था। तो इसके ऊपर थोड़ी सी चर्चा अगर हम करें तो विनय पिटक बोलता है कि इसने बौद्ध ग्रहण, बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया और भिक्षुओं के लिए एक तर्पण नाम का एक कर है, इसको निःशुल्क कर दिया। तर्पण जो है गंगा नदी को पार करने के लिए कर दिया जाता था, इसको निःशुल्क किया इसने। लेकिन जैन स्रोतों की अगर हम माने तो इसने जैन धर्म को अपनाया था, जैन धर्म का अनुयायी था ये। जैन स्रोत ऐसा बोलते हैं कि इसने महावीर स्वामी के साथ भेंट करी और जैन धर्म को अपना लिया। बिंबिसार ने चंपा के प्रसिद्ध ब्राह्मण सोनदंड को वहाँ की संपूर्ण आय भी दान में दी थी। तो इस तरह से अगर हम देखें तो इसका एक धर्म नहीं बोला जा सकता कि ये किसी एक ही धर्म का अनुयायी था। इसने बौद्ध धर्म को भी अपनाया हुआ है, जैन धर्म भी अपनाया हुआ है और ब्राह्मण धर्म के प्रति भी ये सहिष्णु है। तो ये इस तरह से तीनों धर्मों के प्रति काफ़ी सहिष्णु भाव रखता है और इसकी जो धार्मिक नीति है वो कट्टरता का भाव कहीं पे भी हमको नहीं पे दर्शाती। आवश्यक सूत्र जैन साहित्य है, इसके अनुसार अजातशत्रु ने अपने पिता को कारागार में डाल दिया और अंत में बिंबिसार ने जहर खा लिया, ऐसा हमको जैन ग्रंथ बताते हैं। जैन ग्रंथ बोलते हैं कि अजातशत्रु ने उसको कारागार में डाला और अंत में उसने खुद ही आत्महत्या कर ली। लेकिन जब हम बात करें बौद्ध ग्रंथों की तो बौद्ध ग्रंथ में विनय पिटक बोलता है कि बुद्ध का जो चचेरा भाई था देवदत्त, उसने अजातशत्रु को अपने पिता को मारने के लिए उकसाया। और महावंश भी ये कहता है, जो कि एक और बौद्ध ग्रंथ है, ये भी ऐसा कहता है कि बुद्ध की मृत्यु के आठ वर्ष पूर्व अजातशत्रु ने बिंबिसार की हत्या कर शासन प्राप्त किया। तो इस तरह से जो बौद्ध ग्रंथ हैं वो बोलते हैं कि बौद्ध लिटरेचर बोलती है कि अजातशत्रु ने अपने पिता का, पिता की हत्या करी, लेकिन जैन ग्रंथ ऐसा नहीं बोलते कि उसने अपने पिता की हत्या करी। इस प्रकार बिंबिसार ने बावन वर्ष करीब शासन किया और मगध को चारों तरफ से सुरक्षित कर एक मजबूत राज की बुनियाद रखी, जिसके ऊपर अब आगे चल के अजातशत्रु जो है काफ़ी ज़्यादा युद्ध नीति अपनाएगा। अभी तक हमने ऐसा नहीं देखा कि बिंबिसार ने बहुत ज़्यादा युद्ध किया है, हालांकि उसने केवल वैवाहिक संबंध स्थापित किए और मित्रता करी। लेकिन अब क्योंकि मजबूती मिल गई है, अब क्योंकि इस पूरे साम्राज्य को एक अच्छी नींव प्रदान कर दी है बिंबिसार ने, तो अजातशत्रु का जो काल है वो इस वंश का चरमोत्कर्ष कहलाता है। अजातशत्रु को कुणिक, कुणिक भी कहा गया है और अशोक चंड के नाम से भी जाना गया है। तो ये एक महत्वपूर्ण तथ्य है आपके लिए। कुणिक जो है अजातशत्रु का नाम है, बिंबिसार का नाम हमने पहले बताया श्रेणिक था।
तो इस तरह से कई बार क्वेश्चन घुमा फिरा के भी पूछा जा सकता है। बौद्ध स्रोतों में इसको कोसला देवी का पुत्र माना है, जबकि जैन स्रोतों में इसको चेलना का पुत्र कहा गया है। तो जैन स्रोत कहते हैं कि चेलना का पुत्र था, जबकि जो बौद्ध ग्रंथ हैं वो ऐसा बोलते हैं कि ये कोसला देवी यानी कि प्रसेनजीत की जो बहन है उसका ये पुत्र था। अब क्योंकि ये अपने पिता को कारागार में डालता है या उसकी हत्या कर देता है, उसी के वियोग में जो महाकौशल, महाकौशल है या जिसको कोसला देवी बोलते हैं, उसकी भी मृत्यु हो जाती है उसी वियोग में। और इस मृत्यु के बाद जो उसका भाई है प्रसेनजीत, वो जो है अजातशत्रु के खिलाफ अपनी कार्रवाई करना शुरू करता है और जो काशी उसने दिया था दहेज में वो वापस ले लेता है। अब जब वो काशी वापस ले लेता है तो जाहिर सी बात है दोनों में युद्ध होना लाजमी है और अजातशत्रु प्रसेनजीत में दो बार युद्ध होता है। पहले युद्ध में प्रसेनजीत हारता है बुरी तरह से और उसको शरण लेनी पड़ती है अपने साम्राज्य के उत्तरी भाग में जाकर। दूसरे युद्ध में फिर वो अजातशत्रु को बंदी बना लेता है और अंत में दोनों के बीच में संधि हो जाती है। और इस संधि के बाद प्रसेनजीत जो है अपनी बेटी, अपनी पुत्री वाजीरा का विवाह कर देता है किससे? अजातशत्रु से। तो इस तरह से ये जो कौशल है, कौशल से इसको काफ़ी ज़्यादा सुरक्षा मिल जाती है। और अब जब प्रसेनजीत की जब मृत्यु हो जाती है उसके बाद उसका भांजा और उसके दामाद होने की हैसियत से वो कौशल को मगध में मिला लेता है। तो अब इस तरह से कौशल, काशी जो है ये सब मगध में मिल गए और गंगा नदी पर नियंत्रण स्थापित करने की वजह से इसका अब जो है वज्जी संघ के साथ संघर्ष शुरू होता है। तो वज्जी जो संघ है उसके साथ भी इसका संघर्ष शुरू हो जाता है। ऐसा बोला जाता है कि गंगा नदी पर नियंत्रण स्थापित करना था क्योंकि गंगा नदी के माध्यम से बहुत ज़्यादा व्यापार हुआ करता था। लेकिन एक कुछ कहानी ऐसी भी है कि जैन साहित्य जो है उन वो ऐसा बोलते हैं कि बिंबिसार ने वैशाली के राजा चेटक की जो पुत्री थी चेलना और अपनी आ, मतलब चेलना जो उसकी पत्नी थी बिंबिसार की, उससे जो पुत्र थे हल और बेहल, उनको अपना प्रसिद्ध हाथी दे दिया था और उनको एक 18 लड़ियों का एक हीरे का हार भी भेंट किया था। लेकिन जब अजातशत्रु की पत्नी जिसका नाम पद्मावती आता है स्रोतों में, वो अपने पति यानी अजातशत्रु को भड़काती है तो ये अजातशत्रु उनसे हल और बेहल से अपने संपत्ति को वापस मांगना चाहता है, जो कि भाग के अपने नाना के पास चेटक के पास चले जाते हैं। और चेटक जो होता है वो इनको लौटाने से अस्वीकार कर देता है। इसकी इसी बात के ऊपर अजातशत्रु और लिच्छवियों के विरुद्ध युद्ध घोषित हो जाता है। लेकिन वस्तुतः अगर देखा जाए तो बात सिर्फ इतनी है कि मगध और वज्जी का जो संघर्ष हुआ है वो गंगा नदी के ऊपर नियंत्रण के लिए शुरू होता है। और यहाँ पे एक घटना का हम उल्लेख पाते हैं कि महात्मा बुद्ध जो हैं ये अजातशत्रु के एक मंत्री है वत्सकर, वत्सकर से ये अपना एक केवल मत व्यक्त करते हैं कि वज्जी को तब तक पराजित नहीं किया जा सकता जब तक वो संगठित है, जब तक उसके अंदर एकता है, जब तक उसके अंदर पारस्परिक सद्भाव या सम्मान है।
जब तक वो ऐसा पालन करता रहेगा वज्जी, तब तक उसको पराजित नहीं किया जा सकता। ये महात्मा बुद्ध जस्ट अपना एक थॉट, जो अपना उनकी थॉट फीलिंग है, वो शेयर करते हैं उसके मंत्री वसकर के साथ, जो इसको बहुत अच्छे से समझ जाता है और तीन वर्षों तक ये प्रयास करता है वज्जी संघ का विश्वास प्राप्त करने के लिए, और अंत में वहाँ का ये मुख्य न्यायाधीश बनता है और न्यायाधीश बनकर संघ में फूट डाल देता है। तो जो लिच्छवीगढ़ के जो प्रधान चेटक हैं, इन्होंने मगध के विरुद्ध 36 राज्यों का एक विशाल संघ बनाया, लेकिन इस पूरी संघ को जो अजातशत्रु है बहुत ही आसानी से, क्योंकि पहले ही उसमें उसके मंत्री ने फूट डाल दी है, तो महावग्ग जो एक बौद्ध लिटरेचर है इसके अनुसार अजातशत्रु ने इस संघ के पूर्ण विनाश की प्रतिज्ञा की और उसने कूटनीति और भेद नीति, इन दो नीतियों द्वारा इनकी एकता और अखंडता नष्ट कर दी। भगवती सूत्र में अजातशत्रु को वज्जी संघ का विजेता कहा गया है। इसका मतलब अब इसने पूरा का पूरा लिच्छवी गणराज्य जीत लिया है। कौशल पहले से आ गया था, लिच्छवी गणराज्य भी आ गया, तो अब जो सीमाएं हैं मगध की वो बढ़ती चली जा रही हैं। इसी समय जब इसका वज्जी संघ के साथ युद्ध चल रहा है, उसी समय पाटलिपुत्र के महत्व को भी इसने पहचान लिया। मतलब इसको ऐसा लगता है कि जो राजगृह है वो तो है ही राजधानी, लेकिन जो पाटलिपुत्र है उसको हमको सुदृढ़ करना बहुत आवश्यक है। और वहाँ पे ये एक दुर्ग बनवाता है और इस दुर्ग को बनवाकर ये बुद्ध के द्वारा इसका उद्घाटन कराता है। तो महात्मा बुद्ध जब इसका उद्घाटन करते हैं पाटलिपुत्र का, उसी समय वो बोलते हैं कि ये जो नगर है ये काफ़ी प्रधान नगर बनेगा आगे चल के और ये वाणिज्य का एक केंद्र बनेगा। ऐसा प्रतीत होता है कि अजातशत्रु पहले जैन धर्म से प्रभावित था, पर बाद में बौद्ध हो गया। बौद्ध धर्म के इतिहास में अजातशत्रु का बुद्ध से भेंट करना एक महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है और इसी घटना का जो अंकन है ये भरहुत स्तूप के रेलिंग स्तंभ पर किया गया है। इसके अलावा हमने आपसे बात की थी पिछले अपने लेक्चर में जब Mahajanpad पढ़ा था, तो प्रसेनजीत और अजातशत्रु, प्रसेनजीत और महात्मा बुद्ध की भी भेंट की बात की थी, जिसका अंकन हमको भरहुत में मिलता है। और इस समय अजातशत्रु और बुद्ध की जो भेंट है इसका अंकन भी हमको भरहुत स्तूप के रेलिंग स्तंभ पर मिल रहा है। अजातशत्रु के शासनकाल के आठवें वर्ष बुद्ध का महापरिनिर्वाण हो गया, यानी कि जब इसने अपने शासन करना शुरू किया उसके आठ साल के बाद बुद्ध की, महात्मा बुद्ध की मृत्यु हो जाती है। और अजातशत्रु उस समय दावा करता है कि बुद्ध भी क्षत्रिय थे और मैं भी क्षत्रिय हूं। इसी दावे के साथ वो अपना अस्तित्व सिद्ध करता है कुशीनगर जाकर बुद्ध की अस्थियों अवशेषों पर। अब ये बुद्ध की अस्थि अवशेष जो है ये लेके आता है अपने साथ राजगृह में और यहाँ पे एक स्तूप बनवाता है और 18 बौद्ध विहारों का भी जीर्णोद्धार कराता है। ये राजगृह में, राजगृह की सप्तपर्णी गुफा है, यहाँ पे ये बौद्ध प्रथम बौद्ध संगीति जो है ये भी आयोजित होती है अजातशत्रु के समय में। अब अजातशत्रु के बाद जो हमारा नेक्स्ट राजा आता है वो इसका नाम उदयन है, या इसको उदयभद्र भी बोलते हैं, और ये अजातशत्रु और पद्मावती का पुत्र है।
महावंश में इसको पितृहंता कहा गया है, जबकि परिशिष्ट पर्वन में पितृभक्त कहा गया है। तो यहाँ पे भी जो बौद्ध साहित्य है वो बोल रहा है पितृहंता, जबकि जैन साहित्य बोल रहा है कि पितृहंता नहीं था, क्योंकि राजगृह को अवंती से खतरा था। अब अवंती में राजा प्रद्योत है, जिसकी वजह से हमने देखा था कि किस तरह से अजातशत्रु ने अपनी जो राजधानी राजगृह है उसका दुर्गीकरण कराया था, और जो राजगृह, राजगृह है इसको अवंती से इस समय खतरा है और मगध की उत्तरी सीमा भी अब हिमालय तक पहुंच गई है। इसलिए अब ये क्या करता है, उदयन जो है अपनी राजधानी शिफ्ट करता है राजगृह से पाटलिपुत्र की तरफ। पाटलिपुत्र जिसमें एक दुर्ग बनवाया था अजातशत्रु ने, इसको ये पूरी एक नगर का रूप देता है और यहाँ पे अपनी राजधानी बनाता है पाटलिपुत्र को। ये जैन धर्म का अनुयायी था जो उदयन है, ये जैन धर्म का सीधा सीधा है, इसमें कोई ऐसा वो नहीं है जैसे बिंबिसार और अजातशत्रु थे, दोनों जैन और बौद्ध दोनों धर्म पालन करते थे, लेकिन जो उदयन है ये जैन धर्म का अनुयायी है। बौद्ध स्रोतों के अनुसार उदयन के बाद जो शासक हुए हैं उनके नाम मिलते हैं हमको अनिरुद्ध, मुंडक, नागदशक शासक, ये सब जो थे ये तीनों के तीनों ये भी पितृहंता कहे गए हैं। और अमात्यों और मंत्रियों ने, अब ये जो आखिरी जो शासक है नागदशक, इसको सिंहासन से उतार कर उसके ही बनारस के अमात्य शिशुनाग, बनारस का अमात्य शिशुनाग, इसको राजा बना देते हैं और नए वंश की स्थापना होती है जिसका नाम है शिशुनाग वंश। अब इस शिशुनाग वंश में जो दो राजा हैं, पहले शिशुनाग और कालाशोक, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके बाद कालाशोक के दस पुत्रों का उल्लेख आता है जिन्होंने संयुक्त रूप से शासन किया और महापद्मनंद उनका संरक्षक बन के रहता है। तो हम सबसे पहले बात करते हैं शिशुनाग की। ये वैशाली के एक राजा की संतान था, इसलिए इसने वैशाली को दूसरी राजधानी बनाया। तो अब ये जो राजधानियां बन रही है बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप नोट डाउन कर लेना। सबसे पहले राजगृह बिंबिसार के साथ जुड़ी हुई है और इसके बाद हमने देखा उदयन ने किस तरह से पाटलिपुत्र को राजधानी बनाया और वैशाली को शिशुनाग ने बना लिया है। पितृघातकों के विरुद्ध विद्रोह करने वाली जनता ने शिशुनाग को मगध का सिंहासन दिया, ये हमने देख लिया अभी। और इसी के समय अवंती का जो है ये मगध में विलय होता है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है। अवंती जो है वो शिशुनाग के समय में मगध में इसका विलय होता है और अवंती का जो राजा है अवंती वर्धन, अवंती वर्धन इसका अंतिम राजा होता है और इसको शिशुनाग पराजित करता है और ये मगध में अवंती को समाहित कर लेता है। तो अब मगध का जो साम्राज्य धीरे धीरे आप देख रहे हैं एक एक राजवंश के अंतर्गत कितना बढ़ता चला जा रहा है। तो इससे मगध की जो पश्चिमी व्यापार है उसके लिए भी एक नया मार्ग खुल जाता है, क्योंकि अवंती विजय से मगध साम्राज्य की जो पश्चिमी सीमा है वो मालवा तक विस्तृत हो जाती है और पाटलिपुत्र से भड़ौच जाने वाले जितने व्यापारिक मार्ग हैं वो भी अवंती का व्यापार वहाँ से शुरू हो जाता है और पाटलिपुत्र को पश्चिम विश्व के साथ व्यापार वाणिज्य करने के लिए एक नया मार्ग मिल जाता है। और इसके साथ साथ इन विजयों से मगध एक विशाल राज्य में तब्दील हो गया और उत्तर भारत के वो सभी गणतंत्र इसमें सम्मिलित हो गए जो बुद्ध के समय विद्यमान थे।
इसके बाद आता है कालाशोक, जिसको कालाशोक को काकवर्ण भी बोला गया है और इसने अपने पिता के समय काशी प्रदेश का शासक ये रहा था। पिता जो है शिशुनाग इसका पिता है और उसके समय में ये काशी प्रदेश का शासक था। काकवर्ण इसका नाम आता है, महत्वपूर्ण है। कुणिक याद रखना है आपको, श्रेणिक याद रखना है, काकवर्ण भी इसका एक कालाशोक का अलग एक नाम है। तो यहाँ से कई बार प्रश्न बन जाते हैं कि किसको क्या बोला जाता है, दूसरा नाम कई बार पूछ लेते हैं। इसने अपनी राजधानी पुनः पाटलिपुत्र स्थानांतरित कर दी। अब शिशुनाग जो है वो वैशाली ले गया था, उससे पहले उदयन ने पाटलिपुत्र बनाई थी, कालाशोक फिर से उसको पाटलिपुत्र ले आता है अपनी राजधानी को। इसी के शासनकाल के दसवें वर्ष वैशाली में दूसरी बौद्ध संगीत आयोजित होती है। पहली हुई थी अजातशत्रु के समय, कहाँ पे? राजगृह में। ये याद रखना आपको कहाँ हुई थी, किसके समय में हुई थी, कौन सी थी। जो प्रथम है वो राजगृह में हुई, सप्तपर्णी गुफा में अजातशत्रु के समय। दूसरी हुई कालाशोक के समय वैशाली में। किसी व्यक्ति ने घूमते समय छुरा भोंक कर इसकी हत्या कर दी और इसके बाद इसके दस पुत्रों ने 22 वर्ष तक शासन किया, जिनमें नंदीवर्धन जो था वो अंतिम शासक था। लेकिन अगर हम बात करें यूनानी लेखकों की, क्योंकि अब उस समय अलेक्जेंडर का भी 326, हम बात कर रहे हैं 326, 300, 322 ईसा पूर्व के बीच में, तो इस समय क्योंकि अलेक्जेंडर का भी यहाँ पे हम देखते हैं भारत में आक्रमण होता है और जो यूनानी लेखक हैं अलेक्जेंडर के साथ आते हैं और इसके बाद बहुत सारे यूनानी लेखकों ने भारत के ऊपर इतिहास में बहुत कुछ लिखा है। तो जो यूनानी लेखक हैं जिनका नाम आते हैं कर्टियस और डियोडोरस, ये कर्टियस और डियोडोरस इन इनके अनुसार जो कालाशोक था इसकी पत्नी महापद्म नंद के प्रेम में पड़ जाती है और महापद्म नंद जो है यही कालाशोक की छल से हत्या कर देता है और उसके दस पुत्रों का संरक्षक बनके उनका जो राज्य है एक तरह से वो हथिया लेता है। तो अब यहाँ से स्थापना होती है नंद वंश की, जिसने चार तीन सौ चवालीस से तीन सौ बाईस ईसा पूर्व तक शासन किया है। इसमें जो पहला शासक है वो है महापद्म नंद, नंद वंश का संस्थापक है ये, और ये निम्न वर्ण से संबंधित है। पुराणों में से शूद्रा गर्भोद्भव बोला गया है, जिसका अर्थ है कि शूद्र माता के गर्भ से उत्पन्न होने वाला। उसी तरह जैन स्रोत हैं आवश्यक सूत्र, इसे नपीत दास बोलते हैं, यानी कि नाई का दास, और परिशिष्ट परवन इसको बोलते हैं नापित पिता और वैश्या माता का पुत्र बताते हैं। तो इस तरह से ये एकदम क्लियर हो जाता है कि ये सो कॉल्ड लोअर कास्ट से बिलोंग करता था महापद्मनंद। कई बार पूछा जाता है, तो ये पहला ऐसा राजा हमको मिल रहा है जो कि क्षत्रिय नहीं है और लोअर कास्ट से बिलोंग करता है। बौद्ध स्रोतों में इसको नंदों का, इसको अज्ञात कुल का और डाकुओं के गिरोह का मुखिया बताया गया है। पुराण, बौद्ध और जैन परंपराओं के अनुसार नौ नंद राजा हुए हैं। कुल मिला के महापद्म नंद को लेके नौ नंद राजा हुए हैं, जिनको नवनंद कहा गया है।
पुराणों में एक को राजा यानी कि महापद्म को राजा और बाकी आठ को महापद्म का पुत्र बताया गया है, जबकि जो बौद्ध स्रोत हैं उसके अनुसार सभी नव जितने नवनंद हैं नौ के नौ, ये सारे के सारे भाई थे। तो महापद्म के अन्य नाम हमको मिलते हैं, उग्रसेन एक मिलता है, उग्रसेन यानी कि बहुत बड़ी सेना रखने वाला। दूसरा नाम मिलता है सर्व सर्वशास्त्रांतक। सर्वशास्त्रांतक का मतलब है कि समस्त क्षत्रियों का नाश करने वाला। इसके बाद मिलता है अपरो परशुराम, यानी कि इसको द्वितीय परशुराम भी बोला गया है क्योंकि इसने संपूर्ण पृथ्वी को अपने छत संपूर्ण क्षत्रियों का नाश किया है, इसलिए इसको परशुराम की भी एक उपाधि दी गई है। और एक राट भी इसको बोला जाता है, एक राट या एक छत्री बोला जाता है, क्योंकि इसने संपूर्ण पृथ्वी को अपने छत्र के अधीन कर लिया था। तो अगर हम इसका साम्राज्य देखें तो नंद वंश में महापद्म नंद का जो साम्राज्य है वो उत्तर भारत में ये जितना भी आपको क्षेत्र दिख रहा है ये पूरा का पूरा मगध में इसका साम्राज्य हो गया, क्योंकि इसने अश्मक को भी जीत लिया है, इसने अवंती तो पहले से ही था, और कुरु, पांचाल, मिथिला, शूरसेन और अश्मक को भी महापद्मनंद जीतकर मगध में मिला लेता है। अब हम अगर बात करें कलिंग में हाथी गुम्फा अभिलेख की, तो उसके अनुसार नंदराज ने कलिंग पर आक्रमण किया और वहाँ एक नहर का निर्माण करवाया। तो यहाँ से सिंचाई के ऊपर भी इसने ध्यान दिया है और वहाँ से कलिंग से ये एक आदि जिन, जिसको बोला गया है शायद आदिनाथ की मूर्ति जो है ये उठा लाता है यहाँ से। तो आदिनाथ की मूर्ति उठा के लेके आता है कलिंग से, और इसका उल्लेख कहाँ मिलता है हमको? हाथी गुम्फा अभिलेख में। हाथी गुम्फा अभिलेख में हमको ये भी उल्लेख मिलता है कि इसने कलिंग पर आक्रमण किया और वहाँ पे एक नहर का निर्माण कराया। तो भारतीय इतिहास में पहली बार इतने विस्तृत साम्राज्य की स्थापना हुई जिसकी सीमाएं जो हैं वो विंध्य पर्वत को भी पार कर गई, यानी कि दक्षिण भारत में आक्रमण करने वाला ये पहला ऐसा ऐतिहासिक हमारा राजा है अभी तक जिसको हमने देखा, जिसने दक्षिण भारत में, जिसने विंध्य पर्वत को पार करके दक्षिण भारत पर भी आक्रमण किया और गंगा घाटी के मैदानों से लेके विंध्य पर्वत को पार करते हुए इसकी पूरी जो सीमा रेखा है इसके साम्राज्य की वो फैल जाती है। मैसूर में एक बारहवीं शताब्दी में एक अभिलेख प्राप्त हुआ है जिसके अनुसार नंदों द्वारा कुंतल राज्य जीते जाने का उल्लेख है। कुंतल राज्य यानी कि जो उत्तरी कर्नाटक और दक्षिणी महाराष्ट्र के पास का जो क्षेत्र है कुंतल, उसको भी जीते जाने का उल्लेख यहाँ पे मिलता है। तो इस तरह से ये भारत का प्रथम ऐतिहासिक सम्राट माना गया है। सम्राट क्योंकि साम्राज्य बड़ा स्थापित हो गया है, तो अब जो राजा है वो सम्राट है। अंतिम राजा है नंद वंश का धन धनानंद जिसको बोलते हैं, और ये सिकंदर का समकालीन है। सिकंदर जिस समय भारत पे आक्रमण करता है ये उस समय यहाँ पे राजा है। और ऐसा भी बोला गया है कि शायद सिकंदर की सेना, क्योंकि मगध का जो बहुत ज़्यादा शक्तिशाली साम्राज्य था, इसलिए सिकंदर की सेना जो है भारत में और ज़्यादा अंदर नहीं आती। इसका एक रीज़न ये भी मानते हैं कुछ इतिहासकार।
जो यूनानी लेखक हैं, जैसे मैंने बताया आपको, क्योंकि अब यूनानी लेखक काफ़ी ज़्यादा लिखते हैं इस समय, तो यूनानी लेखक धनानंद को बोलते हैं अग्रमीज और जैंड्रोमीज। तो इसके नाम आए हैं अग्रमीज और जैंड्रोमीज। किसको बोला गया है? वन लाइनर है, सीधा सीधा धनानंद को बोला है। और बौद्ध ग्रंथ हैं दीपवंश और महावंश, उनके अनुसार इसने अतुल्य संपत्ति गंगा के भीतर एक पर्वत गुफा में छुपा रखी थी। जो नंद वंश है उसके पास बहुत ज़्यादा संपत्ति थी और खास करके जो धनानंद है इसके पास अतुल्य संपत्ति थी, जिसका उल्लेख कथासरित सागर में भी मिलता है कि कथासरित सागर ऐसा बताता है कि नंदों के पास 11 करोड़ स्वर्ण मुद्राएं थीं। यहाँ से भी प्रश्न बनता है। दूसरा, नंदों की अतुल्य संपत्ति का उल्लेख तमिल कवि मामल मामलनूर भी करता है, ये भी एक प्रश्न बनता है यहाँ से। क्योंकि धनानंद ने चमड़े खानों के पत्थरों तक पर कर लगा दिया और जनता से बहुत ज़्यादा कर वसूली की है इसने, तो जो जनता थी ये इतनी ज़्यादा बलपूर्वक धन वसूली से इसके विरुद्ध हो जाती है और चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य इसी का लाभ उठाकर धनानंद की हत्या कर देते हैं। धनानंद का जो सेनापति था उसका नाम है भद्रशाल और राक्षस राज इसका अमात्य था। तो ये भी महत्वपूर्ण तथ्य है कि प्रश्न कई बार पूछा जाता है सेनापति का नाम क्या था, भद्रशाल। नंद वंश का अगर हम महत्व जानें तो सम्राट के रूप में प्रतिष्ठित होकर निम्न जातियों को गरिमा प्रदान की, क्योंकि महापद्मनंद कौन था, लोअर कास्ट का था, आपको बताया मैंने। राजनैतिक दृष्टि से उत्तर भारत में सर्वप्रथम एक छत्र शासन स्थापित किया, यानी कि अब यहाँ पे पॉलिटिकल यूनिटी आई, पॉलिटिकल पॉलिटिकल यूनिटी, एक छत्र शासन, और सामाजिक दृष्टि से भी निम्न जातियों को गरिमा मिली। पॉलिटिकल दृष्टि से भी अगर देखें तो एक छत्र शासन हुआ। इनके समय पाटलिपुत्र जो थी, जो नगर था, वो वैभव और विद्वता का केंद्र बन गया। वरुचि, कात्यायन, पणिनी जैसे विद्वान इसी काल में उत्पन्न हुए। नंद शासक जो थे ये जैन धर्मावलंबी थे, जैन धर्म को ये मानते थे। धनानंद का जैन अमात्य था शाकताल। इसकी मृत्यु के बाद उसका पुत्र है स्थूलभद्र। इसके बारे में बहुत ज़्यादा चर्चा करेंगे जब हम पढ़ेंगे जैन साहित्यों को पढ़ेंगे या जब जब जैन दर्शन पढ़ेंगे तो स्थूलभद्र का बहुत ज़्यादा नाम आएगा। और ये स्थूलभद्र कौन है? धनानंद का एक अमात्य है शाकताल, उसी का ये पुत्र है। तो धनानंद उसकी मृत्यु के बाद स्थूलभद्र को अपना मंत्री बनाना चाहता है, परंतु वो ये पद को अस्वीकार कर देता है और भिक्षु बन जाता है, जैन भिक्षु बनकर बनना वो स्वीकार करता है। नंद वंश ने ही बाप और माठ का मानीकरण कराया। जेनोफोन करके एक व्यक्ति है, इसकी एक पुस्तक है सैरोपीडिया, इससे जानकारी मिलती है कि भारत का एक धनी शासक, यानी कि धनानंद की बात कर रहा है, पश्चिम एशियाई देशों के झगड़ों की मध्यस्थता करता था। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो नंद वंश है, जो धनानंद है, वो कितना ज़्यादा शक्तिशाली है।
अगर हम मगध साम्राज्य की सफलता के कारण ढूंढें तो पहला कारण है भौगोलिक परिस्थिति। भौगोलिक परिस्थिति कैसे है? क्योंकि जो राजधानी थी इसकी, जो हमने बात की जिसकी राजगीर, राजगीर के बारे में आपको बताया था कि राजगीर जिसको राजगृह भी बोलते हैं, ये पांच पहाड़ियों से घिरी हुई थी तथा जो इसकी नई राजधानी जो बनी, जो बाद में पाटलिपुत्र बनी, पाटलिपुत्र, अब क्योंकि वो पांच पहाड़ियों से घिरी है तो जाहिर सी बात है वो बहुत ज़्यादा सुरक्षित है। और जो पाटलिपुत्र बनी ये गंगा और सोन के संगम पर स्थित थी, गंगा एंड सोन रिवर। तो ये गंगा और सोन नदी के संगम पर स्थित थी और अजातशत्रु के समय में गंगा नदी के दोनों तटों पर नियंत्रण भी स्थापित हो गया था, जिससे जो उत्तरापथ का जो व्यापारिक मार्ग है वो भी नियंत्रित किया जा सकता था। तो इस तरह से बंगाल, कलिंग और देखा जाए तो शायद सौराष्ट्र के बंदरगाह से वो सारे के सारे सामूहिक व्यापार के लिए इनके लिए वरदान साबित हुए। इसके अलावा जो दूसरा कारण है ये खनिजों का अत्यधिक मात्रा में होना, खासकर लोहा, जिसको डी डी कोशाम्बी साहब ने माना है सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट। डी डी कोशाम्बी साहब ने सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट माना है लोहे का होना, क्योंकि लोहे के होने की वजह से ही ये कृषि में अच्छे से विस्तार कर सकते थे और अपने जितने भी इनके हथियार थे वो काफ़ी मजबूत बना सकते थे। तीसरा कारण है सीमावर्ती प्रदेश से हाथियों की प्राप्ति, जिसकी वजह से इन्होंने एक मजबूत गज सेना का निर्माण किया। महत्वपूर्ण वैवाहिक संधियां जैसे बिंबिसार ने करी, अजातशत्रु ने करी, ये एक भी एक महत्वपूर्ण कारण था। और आखिरी में योग्य शासक और सफल सैन्य अभियान। तो ये पांच छह ऐसे कारण थे जिसकी वजह से जो मगध है वो बाकी सोलह महाजनपदों से ज़्यादा शक्तिशाली बनता है और आखिरी में एक एक छत्र शासन का निर्माण करता है, एक पॉलिटिकल यूनिटी यहाँ पे पैदा होती है। इसके बाद हम बात करेंगे मौर्य साम्राज्य की, और उससे पहले हम बात करेंगे जो विदेशी आक्रमण हुए भारत में धनानंद के समय में, उसकी हम बात करेंगे, कुछ चर्चा करेंगे। सिकंदर के आक्रमण की चर्चा करेंगे, यूनानी आक्रमण जो हुए हैं और उसमें क्या सांस्कृतिक आदान प्रदान हुआ है उसकी हम चर्चा करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे मौर्य साम्राज्य, और इस तरह से हमारा इतिहास जो है ये प्राचीन भारत का इतिहास जो हमने शुरू की है श्रृंखला, उसको आगे बढ़ाते चले जाएंगे। तो मिलता हूँ आपसे अपने अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।